Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग बात करने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए ज्योग्राफी सब्जेक्ट का one of the most important chapter, जिसका नाम है chapter number 11 transport and communication. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर वीडियो होगा। यानी फाइनली दोस्तों आज हमारे जो चैप्टर है ये हो जाएगा टोटली 100% कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, तो बहुत ही सुंदर चैप्टर, बहुत ही बेहतरीन चैप्टर। ऑलरेडी इसके दो लेक्चर्स हमने पढ़ लिए अब तक, और वो दोनों लेक्चर्स में हमने बात किया था ट्रांसपोर्ट के बारे में, ट्रांसपोर्ट सिस्टम के बारे में। हमने देखा था कि किस प्रकार हमारे लिए as a human beings transport कितना ज्यादा जरूरी होता है, क्या-क्या उसके फैक्टर्स होते हैं, किस प्रकार का ट्रांसपोर्टेशन कौन से जगह होता है। सातारा डिस्ट्रिक्ट का हमने एग्जाम्पल के तौर पे देखा था। तो आज हम तीसरा लेक्चर और आखिरी लेक्चर लेकर आ गए हैं इस चैप्टर का, जिसमें हम बात करने वाले हैं कम्युनिकेशन की। क्या होता है कम्युनिकेशन? जैसे कि आप एक कॉमन वर्ड समझते हो कम्युनिकेशन, यानी एक दूसरे से बातचीत करना। तो सिर्फ कम्युनिकेशन मतलब एक दूसरे से बातचीत करना तक ही सीमित है नहीं। कम्युनिकेशन का मतलब सिर्फ बातचीत करना नहीं होता है। कम्युनिकेशन में हर एक टाइप के कम्युनिकेशन आ जाते हैं। जैसे कि जब भी हम लोग कम्युनिकेशन का, अ, ये जो वर्ड का मीनिंग समझने की कोशिश करते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि कम्युनिकेशन आज के डेट में क्या है, सिर्फ हमने बात कर लिया, एक दूसरे से आपस में कम्युनिकेट कर लिया। लेकिन ये कम्युनिकेशन के पीछे कितनी टेक्नोलॉजी लग रही है वो भी तो ध्यान में देने वाली बात है ना। जब हम एक टाइम पे 50-100 साल पहले जब रहते थे तो उस टाइम पे हमारा कम्युनिकेशन कैसा होता था? अगर कोई इंसान हमसे बहुत दूर रहता है तो हम चिट्ठी लिखा करते थे। मुझे आज भी याद है, ये मैंने बहुत बार स्टोरी बताया हुआ है हमारे लेक्चर्स में, यूट्यूब में कहीं ना कहीं मैंने बहुत बार बताया हुआ है, और आज भी अगेन बता रहा हूं कि हमारा एक मतलब ज़्यादा नहीं 20-25 साल पहले की अगर बात होगी, ठीक है, मैं काफ़ी छोटा था, ठीक है ना, लगभग 2-3 साल का होऊंगा, मतलब 23-24 साल की मैं, मैं, मेरा एज 25 ईयर्स है लगभग। जब मैं बहुत छोटा था यार, मतलब मेरे को लगता है 2 साल 3 साल 4 साल, इस प्रकार के छोटी छोटी मेमोरीज रह जाती है। तो मुझे याद है ना, मेरी जो बड़ी बहन थी, मेरी जो बड़ी सिस्टर नॉर्मली उस टाइम के 1-2 साल के लिए गाँव गई हुई थी अपनी स्टडीज़ को कंप्लीट करने के लिए। तो उस टाइम पे ना हमारे घर में चिट्ठियाँ लिखी जाती थी। उस टाइम पे टेलीफोन हुआ करता था, तो टेलीफोन का जो कॉस्टिंग होता था, पीसीओ जिसको बोलते हैं ना, एसटीडी पीसीओ, तो उसका पैसा बहुत लगता था, ठीक है। तो हम क्या करते थे, चिट्ठी लिखते थे। तो चिट्ठी लिखने से क्या होता था मालूम है, उस टाइम पे बात बोल रहा हूं, उस टाइम पे टेलीफोन था, ऐसा नहीं टेलीफोन नहीं था, टेलीफोन पे था, लेकिन मैं कम्युनिकेशन सिस्टम बता रहा हूं, उस टाइम पे चिट्ठी लिखते थे। तो आज मेरे फादर ने कुछ चिट्ठी लिखा, मेरी मदर ने उसमें लिख दिया, अब उसको पोस्टमैन द्वारा पोस्ट ऑफिस में डालते थे, पोस्टमैन उसको पहुंचाता था। तो ये सब करते करते ना 7 डेज लग जाते थे to reach that letter from one place to another place. मतलब एक दूर जगह अगर जाना है लगभग 500-1000 किलोमीटर दूर, तो उसको 7 दिन 10 दिन लग जाते थे। फिर वो चिट्ठी पड़ेगी मेरी बहन या फिर कोई भी हो, चिट्ठी पढ़ेगी, उसको रिप्लाई करेगी, चिट्ठी वापस लिखेगी और भेजेगी, तो यहाँ पे 7 दिन और लग जाएंगे, plus seven plus seven approximately fourteen to fifteen days लग जाते थे कन्वर्सेशन होने में। और आज के डेट में कन्वर्सेशन कैसा होता है, सीधा फोन निकाला, मस्त आपको जो भी नंबर डायल करना है खटखट खट डायल किया, डायल भी करने की जरूरत नहीं, कॉन्टैक्ट आपका सेव रहता है, जस्ट नाम टाइप किया, ग्रीन बटन दबाया, कॉल लग गया, हेलो how are you, I am fine. इस प्रकार से कन्वर्सेशन कितना इजीली हो जाता है, चाहे आप दुनिया में किसी भी कोने में बैठे हो आप कम्युनिकेट कर सकते हो। और कम्युनिकेशन करना सिर्फ कॉल करना नहीं होता है, कम्युनिकेशन में हर एक चीज आ गया। टेक्स्ट मैसेज भी कम्युनिकेशन का जरिया बन गया। एक टाइम पे लोग सिर्फ कॉल करते थे, आज देखो टेक्स्ट मैसेज करते हैं, आज देखो मेल करते हैं, आज देखो व्हाट्सएप करते हैं, फेसबुक करते हैं। There are so many other social media apps the people are using nowadays, ठीक है। और एक चीज आपको बता दूं, लोग जीमेल करते हैं, ठीक है ना, आपको पता है ना, मेल करते हैं, ठीक है। इसके अलावा वीडियो कॉल करते हैं। यार आज बहुत दिन हो गया तेरी शक्ल नहीं देखी, थोड़ा वीडियो कॉल करना। हमारे खासकर मम्मी लोग, मौसी का फोन आया कि नहीं, मम्मी सीधा फोन निकल के घंटों तक बात करती है मौसी से, ठीक है ना। तो इस प्रकार से चीजें होती है। करेक्ट है कि नहीं, समझ में आ रहा है कि नहीं, मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना ये आपके घर में होता है कि नहीं, क्योंकि मेरे घर में हमेशा ऐसा होता है, ठीक है ना। Even my sisters like they are talking to each other like this only, ठीक है। अब ये जो चीजें हैं, ये कम्युनिकेशन हम क्यों पढ़ रहे हैं, because जैसे कि हमारे लिए आज के डेट में ट्रांसपोर्ट जितना जरूरी है हमारे देश में, जैसे कि आपको मैंने प्रीवियस दो लेक्चर्स में बताया, आज के डेट में हमारे लिए ट्रांसपोर्ट सिस्टम जितना जरूरी है उससे भी ज्यादा जरूरी हमारे लिए कम्युनिकेशन है, ठीक है ना। क्योंकि अगर हम एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं करेंगे तो हम एक दूसरे को कभी भी कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। आज के डेट में अगर कोई भी इंसान अलग-अलग जगह पे जाता है, इवन कोई एक बच्चा भी होता है ना, मतलब टेंथ का या फिर ट्वेल्थ का तो बच्चा है, उसके बाद उसको हायर स्टडीज करना होता है तो वो बहुत दूर दूर पढ़ने चले जाता है। हायर स्टडीज के लिए वो बहुत दूर जाता है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जैसे कि आप जानते होंगे कि वो कहाँ चले जाते हैं, अमेरिका चले जाते हैं, यूएस चले जाते हैं, ठीक है ना, यूएस चले जाते हैं, जर्मनी चले जाते हैं, जापान, टोक्यो, बहुत सारे अलग अलग जगह, there are so many other countries, ठीक है। टोक्यो तो जापान में ही आ गया, माफ करना, ठीक है। तो ये अलग अलग कंट्रीज में चले जाते हैं पढ़ाई करने के लिए। यूक्रेन चले जाते हैं, यूक्रेन चल रहा है ना अभी, वॉर चल रहा है कुछ, तो जानते ही होंगे आप लोग, जिन लोगों को पता है कॉमेंट करना, ठीक है ना। चलो, we are praying for Ukraine, ठीक है ना, जो भी हो अच्छे के लिए हो, सब चीज़ें बेहतर हो जाए पहले से, तो वही हम चाहते हैं और कुछ नहीं, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पे, तो बहुत सारे लोग अलग अलग कंट्रीज में जाते हैं। तो क्या लगता है अगर चार साल का कोई इंजीनियरिंग करने के लिए बाहर देश गया हुआ है, उसके बीच के दौरान उसको छुट्टी आने मिले वापस आने के लिए, तो चार साल बिना बातें कहे रह पाएगा क्या वो अपनी फैमिली से चार साल दूर बिना बातें किए कोई इंसान रह पाएगा? नहीं। इसीलिए तो कम्युनिकेशन बनाया गया है। कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा तो एक इंसान अकेला तन्हा जिंदगी नहीं बिता सकता। We are the social animal, we have to speak, we have to communicate with each other so that हमें हमारा बहुत अच्छा फील हो। समझ में आ रहा है? इसीलिए तो जैसे ट्रांसपोर्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वैसे कम्युनिकेशन भी हमारे लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, और इसीलिए कम्युनिकेशन के जरिए ही हम लोग अपना इन्फॉर्मेशन को भी एक्सचेंज कर पाते हैं। आज मेरे पास समझ लो जो इन्फॉर्मेशन है, आप जानते होंगे कि आपने बहुत मुझे सपोर्ट किया, आपने बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा भी माना है कि राहुल सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, ऐसा बोलते हैं, तो thank you so much first of all for that. लेकिन ये जो नॉलेज मेरे पास आई है ये भी कहीं ना कहीं से आई होगी, मेरे टीचर्स की वजह से, मैंने खुद ने जो पढ़ाई किया है, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर किया है, अलग अलग बुक्स मैंने पढ़े हैं, तब जाके मेरे पास जो नॉलेज आया वो है, और वो नॉलेज को मैं आपको बांट रहा हूँ। हो सकता है ये नॉलेज आप मुझसे आज सीख रहे हो और आज से पाँच साल दस साल के बाद आप भी किसी को पढ़ा सकते हो, क्योंकि आप में से भी कई सारे लोग ऐसे होंगे जो शायद टीचर बन जाए, ठीक है ना, आगे जाके कहीं पे भी पढ़ाएं, चाहे कॉलेज में पढ़ाएं, इंजीनियरिंग में पढ़ाएं, यूट्यूब पे पढ़ाएं, या फिर खुद का एक प्लेटफॉर्म खोल लें। हो सकता है कि नहीं हो सकता है, करेक्ट है कि नहीं? तो ये नॉलेज बाय नॉलेज जो है पास ऑन होते रहता है, और ये नॉलेज को पास ऑन होने के लिए, generation by generation pass on होने के लिए हर चीज के पीछे क्या जिम्मेदार है, कौन जिम्मेदार है? कम्युनिकेशन। अगर कम्युनिकेशन ही नहीं होता तो ये पास ऑन भी नहीं होता, करेक्ट है? समझ में आ रहा है?
तो आज के डेट में अगर मॉडर्न एज के हिसाब से बात किया जाए कि कम्युनिकेशन सिर्फ कॉल नहीं हो गया, कम्युनिकेशन टेक्स्ट मैसेज हो चुका है, जीमेल हो चुका है, ठीक है ना, सोशल मीडिया ऐप्स हो चुका है, वीडियो कॉल हो चुका है, and there are so many other stuff जो चीज हो गया है। और ये सब चीज हमें कम्युनिकेट करवाती है किस वजह से, किसके वजह से हो पाता है ये सब चीज, सैटेलाइट के वजह से। आप जानते होंगे there are so many satellites which we call as the artificial satellites, ठीक है ना। हमारे देश में बहुत सारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स है जो लॉन्च किया हुआ है, पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स है लोग बनाते हैं और उसको हवे में भेजते हैं और धीरे धीरे वो रॉकेट के थ्रू स्पेस में चले जाता है और स्पेस में पृथ्वी के ऊपर वो घूमता रहता है, जैसा आपने मूवीज में देखा होगा बहुत सारे, ठीक है। तो हर एक सैटेलाइट का एक अपना अपना रोल होता है। बहुत सारे सैटेलाइट्स का नाम है कम्युनिकेशन सैटेलाइट। इन सैटेलाइट को क्या कहा जाता है दोस्तों? कम्युनिकेशन सैटेलाइट। क्या कहते हैं? Communication satellite. अब ये सैटेलाइट्स का रोल क्या होता है? जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आप घर में अपने टीवी देखते हो, आप अपने घर में टीवी देखते हो, आप इंटरनेट चलाते हो, ठीक है ना, आप इंटरनेट चलाते हो, आप लाइक बातें करते हो, कॉल करते हो, फोन्स यूज करते हो, तो ये सब चीज के पीछे कौन जिम्मेदार है? कम्युनिकेशन सैटेलाइट ही जिम्मेदार है। और कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स अगर नहीं होते, हमने कहीं एस्टैब्लिश किया होता, तो ये सब चीज भी हमारे हाथ में आज के डेट नहीं होती। तो ये चीज समझने वाली बात है, इसको बहुत अच्छी तरीके से समझ लो, ठीक है ना। तो सैटेलाइट जो होता है इमेज ऑब्टेन करता है रिमोट सेंसिंग के थ्रू, ठीक है ना, अर्थ के सरफेस के रिगार्डिंग वो घूमता रहता है, अलग अलग घूमता रहता है और अलग अलग इमेजेस को कैप्चर करता रहता है। और भी उसके कई सारे काम है, सिर्फ ये काम नहीं है, इसके अलावा और सारे कई सारे काम है। मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट में वो खबर भेजता है कि आज कौन सा मौसम होने वाला है, वेदर फोरकास्टिंग, क्लाइमेटिक कंडीशन, ये सब भी इसी का काम है दोस्तों। ये इतने सारी चीजें वो करता रहता है, ठीक है। और आज के डेट में जो इंटरनेट और सोशल मीडिया का जो जमाना है दोस्तों, हर एक लोग को जरूरत है, यानी कि हमारा जो आज का डेट, हम जो मॉडर्न हो चुके हैं, मॉडर्नाइज हो चुके हैं, आप हमारे वीडियोस देख रहे हो, ये भी समझ लो एक इंटरनेट का ही देन है। और इंटरनेट आया कहां से? कम्युनिकेशन सैटेलाइट के थ्रू ही आया है। एंड इसके बिना हमारी जिंदगी अधूरी रह जाएगी अगर आज के डेट की हम लोग बात करें तो, ठीक है। इसीलिए हमारे लिए कम्युनिकेशन सिस्टम कितना ज्यादा जरूरी हो गया। आज के डेट में देखो कि ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए आज हमको अगर कुछ किसी से कुछ भी बात करना है, पूरे वर्ल्ड के किधर पे भी कोने में आप रहो, आप कहीं पे भी मैसेज भेज सकते हो, कहीं पे भी कॉल कर सकते हो, कहीं पे भी मेल कर सकते हो, कहीं पे भी कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स भेजना हो पीडीएफ फॉर्म में, वर्ड फॉर्म में, कोई भी फॉर्मेट में अगर भेजना है तो आप उसको भेज सकते हो। दुनिया में किसी भी कोने में अगर आपको अपने पैसे भेजने हैं तो आप उसको भेज सकते हो। There are so many application, जैसे कि आप जानते हो कि भीम ऐप है, ठीक है ना, भीम ऐप, ठीक है ना। तो ये सब एप्लीकेशंस के थ्रू आप भेज सकते हो। नॉर्मली अगर मैं बात करूं, जैसे गूगल पे हो गया, फोन पे हो गया, ऐसे कई सारे ऐप्स है जो आज के डेट में हमारे फोन्स में होते हैं। बस अकाउंट को लिंक करना होता है, बैंक अकाउंट को लिंक कर दो, मोबाइल नंबर टाइप करो, जिसको पैसे भेजने तुरंत दो सेकंड के अंदर ठीक चला जाता है पैसा, देखा है कि नहीं, ठीक है ना। आज के डेट में हम ऑनलाइन ट्रेडिंग कर पा रहे हैं, ये चीज आपको पता चल रही है। आज के डेट में हम लोग क्या कर पा रहे हैं, ऑनलाइन ट्रेडिंग कर पा रहे हैं। आज के ट्रेडिंग मतलब समझ में आता है दोस्तों, मैंने बताया बहुत बार, ट्रेडिंग मतलब स्टॉक मार्केट में स्टॉक खरीदना और बेचना, जिसको ट्रेडिंग बोलते हैं। आज ही खरीदा, आज आज ही बेचा, उसको ट्रेडिंग बोलते हैं लॉन्ग टर्म के लिए भी। तो एक टाइम पे स्टॉक मार्केट एक्सचेंज जो मुंबई में है, BSE, Bombay stock exchange, NSE national stock exchange, तो बीएसई में लोग खुद खड़े होके, वो मूवी देखी होगी ना स्कैम 1991, तो उसमें ना लोग खुद खड़े होके ये करते थे, क्या बोलते हैं उसको, आ, ये स्टॉक ले लो, वो स्टॉक ले लो। आपने देखा होगा मूवी में, अगर नहीं देखा होगा तो मीम्स वगैरह में तो देखा ही होगा, आप लोग मॉडर्न बच्चे हो तो यार आप देखते ही होगे, सोशल मीडिया यूज़ करते होंगे, ठीक है ना। तो ट्रेडिंग होती थी उस टाइम पे, लेकिन सब चीज़ डिजिटलाइज हो गया, हर एक चीज़ आपके फ़ोन में आ गया, हर एक चीज़ आपके लैपटॉप में, पीसी में, हर एक चीज़ में आ गया, तो ये सब चीज़ पॉसिबल हो गया। इवन लर्निंग, आज के डेट में लर्निंग हो गया, पढ़ाई करना हो गया, ये सब चीज़ पॉसिबल है डिजिटलाइजेशन की वजह से, ये सब चीज़ हो रहा है, ठीक है ना। अब ये सब चीज़ कितना आसान हमें बना रहा है और कम्युनिकेशन फैसिलिटीज जो है ये बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुका है, बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल में काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो गया है। और आज के डेट में लोग अगर मीटिंग लेना चाहते हैं तो वो ज़रूरी नहीं है कि आप मिलके मीटिंग करो। हमें हमारा जब कोविड नाइन्टीन जब आया उस टाइम के बाद तो पूरा कल्चर ही चेंज हो गया, लोग ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटलाइजेशन में ही फोकस हो गए। आज के डेट में अगर मुझे मीटिंग करना है, कुछ ऑफिशियल बातें करना है, कुछ इंटरव्यू लेना है, तो हम ज़्यादातर अगर पॉसिबल हो तो हम किस में कर पाते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशन जो है उसमें करते हैं ना। नॉर्मली ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो गया, मीटिंग्स हो गया, इंटरव्यूज हो गया, शेड्यूल बुक करना हो गया, ये सब चीज़ हम कर पाते हैं, ठीक है। तो इतने सारी चीज़ें हैं कम्युनिकेशन के, ये सब क्या थे दोस्तों, एडवांटेजेस है। ये सब क्या है, बहुत सारे एडवांटेजेस है, मतलब बहुत अच्छी बात है कि ये सब है, लेकिन जहां पे एडवांटेजेस होता है उसके पीछे कहीं ना कहीं एक छोटा सा डिसएडवांटेज जरूर होता है, तो इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, फिर हमारा ये टॉपिक खत्म हो जाएगा और ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो फटाफट से देख लेते हैं इस चीज का डिसएडवांटेज क्या है। तो डिसएडवांटेज की बात करें, जहां पे भी ऑनलाइन दुनिया की अगर हम बात करें, डिजिटलाइजेशन की अगर बात करें, चाहे वो पैसे ट्रांसफर हो, चाहे वो पढ़ाई करना हो, चाहे कोई भी आप चीजें कर रहे हो, उसमें फ्रॉड होने के चांसेस कई ज्यादा होते हैं, क्योंकि ये सब चीजें किससे कनेक्टेड होती है, इंटरनेट से कनेक्टेड होती है। और इंटरनेट में यानी कि साइबर फ्रॉड्स आपने सुना होगा, साइबर क्राइम, साइबर फ्रॉड बहुत ज्यादा होता है। आज के डेट में कितना सिंपल हो गया है फ्रॉड करना। नॉर्मली बहुत सारे ऐसी, आ, ऐसे लोग होते हैं, ऐसे कम्युनिटी ऑफ पीपल होते हैं जो नॉर्मली साइबर फ्रॉड करते हैं। जैसे कि आपके अकाउंट से बैठे-बैठे पैसे गायब हो जाएंगे, आपको एक ओटीपी आ जाएगा, आपने गलती से अगर वो ओटीपी वन टाइम पासवर्ड अगर आपने, आ, जिसने कॉल किया है, जिसको, आ, जिसने आपसे मांगा है उसको आप बता दे दोगे तो डेफिनेटली आपके पैसे कट जाएंगे। क्योंकि ओटीपी क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि आपका जो भी अकाउंट होता है, बैंक डिटेल्स जो होते हैं ना, अगर किसी के पास भी आ गया तो वो क्या करेगा, कहीं पे भी ट्रांजैक्शन कर सकता है, लेकिन ट्रांजैक्शन को रोकने का जिम्मेदारी कौन लेता है, ओटीपी लेता है। लेकिन अगर वो इंसान आपको कॉल करके पूछता है कि आपके फोन पे ओटीपी आया होगा मुझे बता देना, ठीक है ना, तो आप उसको चुपचाप बता दोगे कि नहीं। कभी भी याद रखना, नेवर शेयर योर ओटीपी। ये मैं बैंक वाला नहीं हूं, मैं एक नॉर्मल एक अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए बोल रहा हूं कि never ever share your OTP to the unknown person. हाँ, आप कुछ काम कर रहे हो, आपको पता है कि ये मेरे रिगार्डिंग ही ओटीपी आया है, मेरा, जो भी चीज़ के लिए मैं कर रहा हूँ उसी चीज़ के ये ओटीपी आया है, तो उसमें आप टाइप करो, या फिर कोई ट्रस्टेड पर्सन ने मांगा है तो उसको दे रहे हो, क्योंकि वो कुछ काम कर रहा है आपके रिलेटेड ही, तो आप दे रहे हो। लेकिन कोई अननोन पर्सन हो गया या फिर कोई आपका फ्रेंड ही हो, हो सकता है उसके पास आपके पास उसके पास कार्ड हो गया होगा आपका, एक होता है ना डेबिट कार्ड, अगर उस इंसान के पास डेबिट कार्ड है, उसके पास सब डिटेल्स चला गया और आपने बोला मजाक मजाक में एक दोस्त से, ए तेरा तेरे ना मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा बता देना, वो बता देगा, पैसा गायब, पैसा कट गया उसके पास।
तो ऐसे ऐसे लोगों का फ्रॉड हुआ। इवन माय फ्रेंड्स, अच्छे अच्छे पढ़े लिखे लोग, हम जैसे इंजीनियर लोग, यानी मेरे फ्रेंड का अभी अभी हुआ था थर्टी थाउजेंड रुपीज़ एक ही झटके में गायब। सोचो बहुत होता है थर्टी थाउजेंड। तो ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, because you are the youth of the country, you have to be prepared for this, ठीक है ना। तो आपके पेरेंट्स को भी ये चीज़ बताओ, अगर ये वीडियो आप देख रहे हो तो आपके पेरेंट्स को ये जो इतना पार्ट है ना पूरा मत दिखाना, नहीं तो बोलेंगे लेक्चर दिखा रहा है, तो सिर्फ इतना पार्ट दिखाना जो मैंने अभी ओटीपी के बारे में बोला ना, ये साइबर फ्रॉड के बारे में, उनको शेयर करना, थोड़ा सा दिखाओ पांच मिनट जाके कि पप्पा मम्मी देखो ऐसा होता है, तो ये सब चीज़ें ना नहीं होनी चाहिए। तो आप लोग को एकदम चौकन्ना रहना, एकदम स्ट्रिक्ट होकर रहना है। If anyone, if any unknown person wants your OTP, never ever share your OTP, okay. Cyber fraud काफी ज्यादा हो रहे हैं आजकल और ये ट्रेंडिंग हो गया है बहुत ज्यादा। एप्लीकेशन फोन पे, गूगल पे करते हो, आपको इ-, इतने का ये मिला है और लॉटरी मिली है, आपको ये मिला है। There are so many messages coming in, in my dad's phone also. मेरे फादर मेरे को कभी बोलते हैं अरे बेटा एक करोड़ की लॉटरी लगी है, मैं बोला जाओ ले लो फिर <laughs> जो है ना वो भी चला जाएगा, ठीक है। तो ये फ्रॉड के झंझट में ना पड़ना, कभी भी याद रखना, ठीक है। तो साइबर क्राइम्स बहुत ज्यादा हो रहे हैं आजकल के डेट में, साइबर अटैक्स हो रहे हैं, थेफ्ट हो रहे हैं, चोरी हो रही है, ठीक है ना, वॉर्स हो रहे हैं, टेररिज्म भी फैलाया जा रहा है। सोशल मीडिया का इस्तेमाल तो अच्छी चीजों के लिए हो रहा है, लेकिन सोशल मीडिया का इस्तेमाल लोग हेटिज्म फैलाने के लिए भी कर रहे हैं। There are so many YouTube channels also, they are creating mess. ये आप जानते होंगे, एज ए यूट्यूबर मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि देखो नॉर्मली हम एडुकेटर है, हम यूट्यूबर नहीं मानते, मैं एडुकेटर मानता हूँ, यानी कि मेरा काम है टीचिंग करना, इसके लिए हमने चैनल बनाया और कुछ स्किल्स प्रोवाइड करना, इसके लिए हमने सेकंड चैनल जे आर टॉक्स बनाया हुआ है। बाकी हमारे जितने भी चैनल से आप देखोगे जस्ट फॉर एडुकेशन पर्पज है, एक व्लॉगिंग चैनल छोड़ के, ठीक है ना। व्लॉगिंग मेरा पर्सनल एक शौक था पहले से, दैट्स वाई मैंने लिया, लेकिन मैं इसको कभी प्रमोट ज्यादा नहीं करता हूँ, आप जानते होंगे एक चीज, ठीक है ना, और जब टाइम मिलता है तभी बनाता हूँ, ठीक है। तो ये सब चीज़ ना हो। बहुत सारे लोग मीडिया पे, सोशल मीडिया पे कुछ भी डालते हैं, कुछ भी मतलब मीम्स बना रहे हैं, कुछ भी बेकार बेकार किसी लोग के खिलाफ मतलब ये कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ ना हो। That's why you have to be well aware of this things. And cyber में बहुत ज़्यादा रिस्क फैक्टर्स भी छुपा होता है, ठीक है ना। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि समझ लो एक कंट्रीज और दूसरे कंट्रीज के बीच में ना हेटिज्म भी फैला जाता है, तो ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए। इसीलिए आपको सोशल मीडिया की जानकारी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और कभी भी आपको मिसयूज नहीं करना होता है। तो अगर आप मिसयूज करेंगे तो डेफिनेटली इसका प्रॉब्लम भी हो सकता है, ठीक है। तो यही सब था दोस्तों हमारा लेक्चर, जिसमें हमने आपको पूरा ओपनली आपको बता दिया clear and cut transport and communication क्या था। तो कम्युनिकेशन का पार्ट भी हो गया, यानी कि ये चैप्टर भी आपका टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया। तो एक ही चैप्टर बचा है, आखिरी चैप्टर बचा है नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए, उसको भी कंप्लीट कर देंगे और आपका पूरा एंटायर सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। मैथ्स ऑलरेडी कंप्लीट है, साइंस ऑलरेडी कंप्लीट है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी भी कंप्लीट है, इंग्लिश ग्रामर भी कंप्लीट है। क्या चाहिए आपको, ठीक है ना, हर चीज दे दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दे दिया है टेलीग्राम ग्रुप में। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है हमारा टेलीग्राम ग्रुप, जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है टेलीग्राम चैनल का हमारे, उसको क्लिक कीजिए और ज्वाइन कीजिए हमारे चैनल को, सो दैट आप थोड़ा स्क्रॉल करना पड़ेगा, बहुत सारे हमने डाले हुए हैं तो आपको दिख जाएगा, ठीक है। आपको जाके देख लेना, वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो बस इतना ही आज के लिए, जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में। वीडियो कैसा लगा है प्लीज कमेंट कर देना, वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है एंड शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ, जो भी होंगे सबको शेयर करो। एंड फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो फटाफट से सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में उसके बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.